नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल वी एन कार्स पर और आज जो है मैं बेसिकली जो वीडियो बनाता हूं वो कार से रिलेटेड होते हैं या जो भी इंफोमेशन में देना चाहता हूं वो कार के रिगाडिंग ही होती है पर आज मैं आपको क नहीं दूंगा या कुछ यूनिक चीज नहीं दिखाने जा रहा हूं मैं आपको इस कॉमन आटो रिक्षा दिखाने जा रहा हूं जो कि मुंबई का है और मुंबई के आटो रिक्षा जो है रोड पे तो वैसे बहुत सारे सड़क पर आप देखेंगे बहुत सारे आटो रि यह इस ऑटो रिक्षा की खास बात जो है उसकी बनावट है उसे जिस तरीके से बनाये गया है वह की खास बात है और मैं चाहूंगा कि वीडियो देखते समय आप इस ऑटो पे किये गए काम उस काम को देखे और उस ऑटो पे लगे हुए जो कुछ यूनीक लोगों है जो आज की डेट में शायद एंटिक लोगोस माने जाएंगे उन लोगोस पर ध्यान दीजेगा जिस तरीके का प्लेस्मेंट किया गया है उस पर ध्यान दीजेगा डेफिनेटली आपको बहुत मजा आने वाला है इस ऑटो को देखकर बस मुझे इस बात का दुख है कि जो ऑटो के ओनर है वो कैमरे के सामने नहीं आये या वो कैमरे से पर बात करने से डर रहे थे उस बात का मुझे बहुत दुख है तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दू कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि वीडियो की पहली नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं ओटो रिक्षा इस रिक्षा की सबसे खास बात है जो कि आप वीडियो में देख रहे हैं ओपन टॉप है यह ओपन टॉप यानि खुला हुआ है उसके उपर च्छत नहीं है दोस्तों और इसके बाद रिक्षा का वह जो है आप देखी पा रहे हो किस तरीके से इसमें कुछ लोगो लगे जो है कुछ अलग-अलग शेरुलेट का है कुछ हिंदुस्तान का है हिंदुस्तान मोटर्स का है कुछ अलग-अलग लगी लोगोस लगे है और अन देखिए दोस्तों पुरानी जमाने का जो है अन लगा हुआ है इसमें उपर भी देख पारे हो आप किस तरीके का जो है लो कि आपको गाड़ी देखते ही दिल खोश हो जाएगा दोस्तों किस तरीके की जो है काड़ी पर काम हो रखा है इस आटो की जो सीटे है जो यसा कि वो पता रहे थी मुझे कि यह नासिक में बनवाई है सीटे इस गाड़ी की जो हॉन है आटो में लगा हुआ है वो पुना में एक होन ऐसान के काड़ीगर है उन्होंने से बनवा इंगन देखे दोस्तों इंगन किस तरीके सा चाहिन कर रहा है वो आप देखे ओ क्यूरा जो है स्टील प्लेटिंग है उस पर लिख रूंगλη इंचै kept फह लग सए को श्वार करे दोस्तों कॉरो की अ की आधा जाता है यह यहां आपका दिल करेगा कि इस इंग्यन के पार्ट्स को लगाया जाएंड एक इंग्यन के उपर डायमेंड की प्लेस्मेंट की गई है कितनी शाइन कर रही है इंगें कितना शाइन कर रहा है और आप देख बार है अंदर भी कुछ लोगोस लगाए गए है इस पर इंगें पर भी कुछ लोगोस लगाए गए है काड़ी का नमबर वो भी वी आईपी नमबर है 2727 कि युणिक से लाइट लगाई गई है काड़ी में पीटर भी काफी मतलब युणिक लगाए गया है है हैं अगे देखें किस तरीके से अप पूरा वीडियो में आप उपन का उप इसका पूरी तरीके से दिख पा रहे हो कि अंदर की तरफ देखिए हैंडल कितना पूप सुरत लग रहा है इसका पूराने जमाने का हैंडल है और उसकी चापी देखें कहां लगी हुई है कि पूरानी गाड़ियों के कुछ पार्स को जो है एड़ेस करके कट करके लगाया गया है सामने यह मीटर देखिए दोस्तों किसी पूरानी गाड़ी का मीटर लगाया गया है इस वीडियो में मैंने कोशिश की है कि आटो में चितना काव बहुत है हुआ है वो सारा का सारा मैं आपको दिखा सक हूँ पर फिर भी अगर बुच चूड जाता है तो इसके लिए में बेहत माफी जाहूंगा आपसे हुआ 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 है तो सड़क पर चलने वाले लोग या लगजरी कार में चलने वाले भी लोग आपको मुड कर ज़रूर देखेंगे एक बार कुछ इसी तरीकी की और वीडियो के लिए मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और ऐसे ही कुछ यूनिक वीडियो लेके मैं आपके सामने आता रहूँगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों झाल झाल